Hello students, how are you. तो आज हम इस वीडियो में क्लास फिफ्थ social science का chapter number 15 towards freedom cover करेंगे। तो इसका मीनिंग हो गया स्वतंत्रता की ओर, ठीक है, इसका मीनिंग हो गया स्वतंत्रता की ओर। तो ये हमारा चैप्टर नंबर 15 है, 15वां चैप्टर है ये। तो इससे पहले भी मैंने 1 से लेके 14 चैप्टर तक वीडियो बनाई हुई है, अगर आपने वो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी का लिंक डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप वह सारी देख सकते हो। तो 1 से 10 चैप्टर आपके सेमेस्टर फर्स्ट में आते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट सेमेस्टर के साथ ही साथ मैंने revision series भी दी हुई है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, अगर आपने वो देखनी हो तो वह भी आप वहाँ से देख सकते हो। Now let us start this chapter. हाँ जी, chapter number 15 towards freedom, स्वतंत्रता की ओर, आज़ादी की ओर। हाँ जी, कहता है कि India has always been famous for spices, textile, jewellery and pearls. तो स्पाइसेस आपके मसाले होते हैं, टेक्सटाइल हमारा कपड़ा उद्योग आ गया, कपड़ा सारा इसमें आ जाएगा, ज्वेलरी हमारे जो गहने होते हैं, ठीक है, आभूषण, और पर्ल्स हो गए हमारे मोती। तो कहता है कि भारत हमेशा मसालों, कपड़ा, आभूषण और मोतियों के लिए प्रसिद्ध रहा है। तो इन चीज़ों के लिए भारत हमेशा प्रसिद्ध रहा है। हाँ जी, आगे कहता है कि the Arab the Arabs were among the first to came to India for trades. तो अरब लोग जो थे, ठीक है, व्यापार करने के लिए भारत आने वाले पहले व्यक्ति थे, ठीक है। तो जो अरब के लोग थे ना, व्यापार करने के लिए सबसे पहले वो है India में आए थे। The Portuguese, the Dutch, the French and the British followed. तो उसके बाद पुर्तगाली भी लोग थे, ठीक है, पुर्तगाल के रहने वाले, ठीक है, डच भी लोग थे, जिस तरह अंग्रेज़ थे उसी तरह इनके बाद फ्रेंच आ गए, BRITISH आ गए, इन्होंने भी फॉलो किया अरब अरब लोग को, उनकी तरह ये भी अब India में व्यापार करने के लिए आना शुरू हो गए थे। कहता है कि the British emerged as the most powerful among them. तो इमर्ज होता है उभर के आना, ठीक है, तो उभर के आना। तो कहता है कि अंग्रेज इनमें से सब सबसे शक्तिशाली बन के उभरे। तो इन सब में से सबसे शक्तिशाली अंग्रेज बन के India में उभरे। They traded through the English East India Company. तो उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से व्यापार शुरू किया India के साथ, ठीक है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से उन्होंने व्यापार शुरू किया था। हाँ जी, तो इसको मैप के ऊपर एक बार समझते हैं। तो ये मैप लिया है मैंने वर्ल्ड का, तो ये वाला India हमारा यहाँ पे कॉर्नर में India है। तो ये वाले हिस्से से ना ये सारे यहाँ से व्यापारी आते थे अरब वाली कंट्रीज, ये India के साथ व्यापार करते थे। तो अब क्या हुआ, किसी कारणवश ये जो एरिया था अरब वाला, इसी के ऊपर किसी और ने अधिकार कर लिया था। यहाँ से ये यूरोप वाले भी India के साथ व्यापार करना चाहते थे, पर यहाँ से ये आना बंद हो गया इनका, ठीक है। उसके बाद जो पुर्तगाली थे ना, सबसे पहले समुद्र के रास्ते से पुर्तगाली लोग आए थे India में। तो कौन था सबसे पहले? वास्को डी गामा आया था। फोर्टीन नाइन्टी एट में वह India पहुंचा था, यहाँ पे कालीकट में। तो ये यहाँ से होके केप ऑफ गुड होप से रास्ते से होके India पहुंचा था। उसके बाद ठीक है, दूसरे व्यापारी भी आना शुरू हो गए थे इस रास्ते से। तो पहली बार वह जो समुद्री जहाज़ होते उसके द्वारा आया था India में व्यापार करने के लिए। हाँ जी, तो जितने भी लोग India में आए थे इनमें सबसे ज़्यादा पावरफुल बन गए थे अंग्रेज़ लोग, ठीक है। तो उन्होंने, BRITISH वालों ने हमारे पे कब्जा कर लिया था। आगे कहता है the company brought goods cheaply. Cheaply होता है सस्ते दाम पर, ब्रॉट होता है खरीदते थे, from India and sold them abroad at high prices. तो क्या करते थे, जो कंपनी थी India से जो वस्तुएं खरीदती थी बहुत कम रेट पे खरीद के लेके जाती थी और उनको अब्रॉड में जाके, बाहर जाके बहुत हाई प्राइजेस पे, बहुत ज़्यादा दाम पर बेचती थी। This resulted in huge profits for the company. तो इसका रिजल्ट ये हुआ कि कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने लग गया इस व्यापार से। हाँ जी, आगे कहता है कि लिटिल बाय लिटिल, थोड़ा थोड़ा करके, the English East India, the English East India Company established control over the whole of India. तो कहता है कि थोड़ा थोड़ा करके जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, एस्टेब्लिश होता है स्थापित करना, अपना स्थापित कर लिया कंट्रोल होल ऑफ India, पूरे India के ऊपर उन्होंने अपना अधिकार स्थापित कर लिया। Taking advantages of the lack of unity among the Indians. तो उन्होंने इस बात का फ़ायदा उठाया कि ये जो भारतीय लोग थे ना उनमें एकता की कमी थी, ठीक है। तो भारतीय जो लोग थे उनमें एकता की कमी थी, इस बा, बात का फ़ायदा अंग्रेजों ने उठाया। द BRITISH कॉन्कर्ड, तो कॉन्कर्ड होता है जीत, large part of India and establish their rules, कि अंग्रेजों ने, अंग्रेजों ने भारत के बड़े हिस्से पर जीत प्राप्त कर ली थी, ठीक है, और अपना शासन स्थापित कर लिया था। विजय प्राप्त हुई, उनको बड़ा हिस्सा उनके अधीन आ गया था, ठीक है, और उसके ऊपर उन्होंने अपना शासन स्थापित कर लिया था। हाँ जी, आगे कहता है कि discontent अमंग INDIANS. तो discontent अमंग INDIANS का मीनिंग हो गया भारतीयों में असंतोष, ठीक है, भारतीय लोग अब उनसे संतुष्ट नहीं थे। क्यों नहीं थे देखते हैं। कहता कि once the BRITISH were firmly establish in India, कहता है कि फर्मली होता है मजबूती के साथ। कहता है कि एक बार जब अंग्रेज भारत में जो BRITISH थे भारत में मजबूती के साथ स्थापित हो गए, दे एक्सप्लॉइटेड, एक्सप्लॉइटेड होता है शोषण करना, the farmers, traders, craft, craftsman and the local ruler of local kingdom. तो देखो एक्सप्लॉइटेड होता है शोषण करना, फार्मर किसान, ट्रेडर व्यापारी, क्राफ्ट पर्सन होते हैं शिल्पकार, हाथ से बनाने हुई वस्तुएँ वगैरह बनाने वाले आ जाते हैं सारे इसमें, और लोकल रूलर वहाँ के स्थानिक जो राजा थे वह सारे आ जाते हैं। तो एक बार मीन्स की मजबूती के साथ स्थापित होने के बाद जो BRITISH थे ना, उन्होंने भारत के किसानों का, व्यापारियों का, उसके अलावा शिल्पकारों का और लोकल रूलर, रूलर जो थे, जो स्थानिक राजा थे, उन सभी का शोषण करना शुरू कर दिया। हाँ जी, आगे कहता है the farmers were made to pay very high taxes, means कि किसानों को बहुत ज़्यादा टैक्स देना पड़ता था अब, even during floods and droughts. तो फ्लड्स होता है बाढ़, ड्रॉट्स होता है सूखा, ठीक है। The farmers had to pay their share of tax, share of taxes. हाँ जी, आगे कहता है कि बाढ़ हो, चाहे बाढ़ आ जाए चाहे सूखा पड़ जाए, ठीक है, तो इसके दौरान भी जो किसान थे ना उनको अपने हिस्से का टैक्स देना ही पड़ता था, जितना टैक्स निर्धारित हो गया है, चाहे उनकी फसल हो या ना हो, ठीक है, अंग्रेजों ने उनसे उतना टैक्स ले ही लेना है। They were, they were forced to grow indigo, a plant which is a source of indigo dye and cotton. तो कहता है कि उन्हें इंडिगो और कपा, कंपास जो थी ना, कपास, उसको उगाने के लिए मजबूर किया गया, ठीक है। तो इंडिगो क्या होता है कि एक पौधा होता है, ठीक है, जिससे इंडिगो डाई की जाती है, मीन्स की रंगाई का काम किया जाता है, ब्लू कलर निकलता है इससे। हाँ जी, तो यह वह प्लांट है, इंडिगो प्लांट है। तो इसका प्रयोग क्या करते थे, रंगाई के लिए करते थे, ठीक है, इससे कलर प्राप्त करने के लिए इस पौधे का प्रयोग किया जाता था। These were brought at very low rates and sold at very high rates in England and other countries. तो ब्रॉड ये वह इन्हें जो बहुत कम रेट में खरीदते थे और इंग्लैंड में या दूसरी कंट्री में बहुत ज़्यादा प्राइस पे इनको जाके बेच देते थे। Thus farmer in India, thus farmer in India became poorer. तो पुअरर होता है गरीब, ठीक है, तो कहता है कि इस प्रकार भारत के किसान गरीब हो गए। May died due to Starvation, may many died due to starvation. तो स्टारवेशन होता है भूखमरी, ठीक है। तो कहता है कि बहुत सारे मारे गए भूखमरी के कारण, उनको पर्याप्त मात्रा में खाना नहीं मिलता था, ठीक है। अंग्रेज़ उनके ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार करने लग गए थे। चीपर मिल मेड, चीपर होता है सस्ता, मिल मेड मिलों में बना हुआ, ठीक है। Clothes was imported into India from England. तो कहता है कि भारत में, भारत में इंग्लैंड से आयात किया जाता था सस्ता जो कपड़ा था, ठीक है, सस्ता कपड़ा इंग्लैंड से मिलों में जो कपड़ा बनता था वह सस्ता बनता था, ठीक है। तो उनको भारत में अब इंग्लैंड से आयात करना शुरू कर दिया उन्होंने। As a result the handloom, तो हैंडलूम होता है हा, हाथ से बनने वाला जो है सामान होता है, ठीक है। इंडस्ट्रीज ऑफ India सफर्ड, तो कहता है कि as a result the handloom industries of India suffered, परिणाम स्वरूप भारत में, ठीक है, हैंडलूम जो उद्योग था उनको नुकसान पहुंचा, ठीक है। हैंडलूम क्या था कि जो भारतीय लोग थे ना हाथ से कपड़ा बुनते थे, ठीक है, हाथ से कढ़ाई करते थे, सारा कुछ हाथ से करते थे। पर वहाँ पे इंग्लैंड में अब क्या हुआ था, औद्योगिक क्रांति आने के कारण वहाँ से जो कपड़ा था मिलों में ज़्यादा मात्रा में बन जाता था, ठीक है, वो सस्ता भी होता था, वो India में आना शुरू कर दिया उन्होंने, इंपोर्ट करना शुरू कर दिया। तो उससे क्या हुआ कि जो ये हमारे कारीगर थे तो इनका जीवन का गुजारा करना बहुत मुश्किल हो गया। आगे कहता है lakhs of weavers became unemployed. तो वीवर्स होता है बुनकर, कपड़ा बुनने वाले। तो पुराने समय में कपड़ा हाथ से बुना जाता था, ठीक है। तो कहता कि लाखों जो बुनकर थे ना बेरोजगार हो गए थे, ठीक है। They suffered the same fate as the farmers. तो किसानों की तरह ही उन्हें भी नुकसान उठाना पड़ा, ठीक है, उन्हें उनको भी किसानों के समान ही नुकसान उठाना पड़ा। जैसे किसान थे, किसान को ज़बरदस्ती इंडिगो और कॉटन की खेती करवाई जाती थी, ठीक है, उनको बहुत कम कीमत दी जाती थी। जो माल होता था वह अंग्रेज़ खरीद के उसको बाहर जाके बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाते थे, ठीक है। इसी तरह उन्होंने पहले किसानों को ख़त्म किया, अब उन्होंने बुनकर जो थे बाहर से बना हुआ कपड़ा India में लाके बेचना शुरू कर दिया, ठीक है। वह बाहर जो मिलों में कपड़ा बना होता था वो जल्दी बन जाता था, सस्ता भी होता था, India का कपड़ा क्वालिटी वाला था, महंगा होता था, लोगों ने इसको ख़रीदना बंद कर दिया। तो इस तरह उन्होंने भारत का जो रोज़गार था उसको भी समाप्त करना शुरू कर दिया।
The British did not allow the Indians to open mills and factories. तो अब अंग्रेजों ने भारतीयों को मिल और कारखाने खोलने की अनुमति नहीं दी, ठीक है, कि जो इंडियन लोग थे वो कारखाने भी नहीं खोल सकते थे, ना कोई मिल खोल सकता था। Indian traders were not allowed to trade in items of their choice. तो कहता कि भारतीय जो व्यापारी थे उनको उनकी पसंद की वस्तुओं का व्यापार करने की अनुमति नहीं थी। अब तो जो वस्तुओं का वो व्यापार करना चाहते थे उनकी अनुमति नहीं थी, अपनी मनपसंद का व्यापार वो नहीं कर सकते थे। हाँ जी, आगे कहता है कि Indian rulers and princes were also unhappy with British. तो भारतीय शासक जो थे, राजा थे यहाँ के, और राज जो राजकुमार थे, ठीक है, प्रिंस प्रिंसेस राजकुमार हो गए, शासक और राजकुमार जो सारे इनसे अंग्रेजों से नाखुश थे। हाँ जी, आगे कहता law was passed by the British which stated that if a ruler did not have a male child then upon the death of that ruler his kingdom would be taken over by the British. तो अब एक कानून नया पास कर दिया उन्होंने, एक ला, एक कानून पास किया गया था BRITISH के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा, कि कहता है कि जो स्टेट के राजा का कोई पुत्र नहीं होगा, ठीक है, मेल चाइल्ड नहीं होगा, ठीक है, पुत्र नहीं होगा उसका, तो देन फिर क्या होगा कि जो उसकी डेथ के बाद उसका जो राज्य भाग होगा ना, सारा का सारा किंगडम होगा उसका, वो अंग्रेजों के अधीन चला जाएगा, उनके उनके ऊपर अंग्रेजों ने कब्जा कर लेना था वो, ठीक है। By using by using unjust by using unjust and unfair means, ठीक है, इसका मतलब हो गया अन्यायपूर्ण, अन्यायपूर्ण और अनुचित साधनों का, ठीक है। The British sought to expand their hold over India, कहता है कि अन्यायपूर्ण और अनुचित साधनों का उपयोग करके अंग्रेजों ने भारत पर अपनी पकड़ बनाने का प्रयास किया, कि मीन्स कि पूरे भारत पे अब अपना साम्राज्य फैला लें वो। हाँ जी, कहता है कि the dissatisfactions and anger of most Indians led them to revolt. तो REVOLT होता है विद्रोह, ठीक है। तो कहता है कि अधिकांश भारतीयों ने, जो अधिकांश ज़्यादातर जो भारतीय थे ना, उनके असंतोष और गुस्से ने उन्हें विद्रोह के लिए प्रेरित किया, ठीक है, उनमें बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया था, ठीक है, इसके साथ विद्रोह हुआ था। हाँ जी, आगे कहता है कि REVOLT अगेंस्ट द BRITISH, तो अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह। कहता है कि even since the coming of the British, people in different parts of India had been protesting against the against their unfair policies.
ठीक है, तो कहता है कि अंग्रेजों ने, जो अंग्रेज थे ना, उनके आने के बाद से, ठीक है, अंग्रेजों के भारत में आने के बाद से अलग-अलग हिस्सों में लोग अनुचित नीतियों के खिलाफ विद्रोह प्रदर्शन कर रहे थे। ठीक है, तो अब लोगों को पता चल गया था ये हमारा शोषण हो रहा था, उनके खिलाफ जैसे आप धरने नहीं लगा देते उस तरह विरोध प्रकट कर रहे थे। However, however there was no unity in their protests. तो कहता है कि हालांकि उनके जो विरोध में कोई भी एकता नहीं थी, तो मिलके उन्होंने ये विरोध नहीं किया था उनका। ठीक है, एक साथ में नहीं थे सारे। It was only in 1857 that a major revolt broke out. तो कहता कि अठारह सौ सत्तावन में ही एक बड़ा जो विरोध हुआ था। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन में एक बड़ा विरोध हुआ था। This was the first war of independence. तो ये आज़ादी की पहली लड़ाई थी। Also called the sepoy mutiny. तो स्पाई म्यूटनी होता है सिपाहियों की बगावत, म्यूटनी होता है बगावत। और द ग्रेट REVOLT ऑफ 1857, और इसको अठारह सौ सत्तावन का महान विद्रोह भी कहा जाता है। ठीक है, तो हमारे लिए ये लड़ाई थी, इंडियन के लिए ये आज़ादी की लड़ाई थी, पर अंग्रेज़ों के लिए कि ये विद्रोह था। It was an important event in our struggle for freedom. तो कहता है कि यह स्वतंत्रता के लिए हमारे संघर्ष की एक महत्वपूर्ण घटना थी। ठीक है, आज़ादी के लिए संघर्ष की एक महत्वपूर्ण घटना बन गई थी ये। The revolt was started by the Indian soldiers serving in British army in India. हाँ जी, आगे कहता है कि the revolt, the revolt was started by the Indian soldiers serving in the British army in India. तो कहता है कि जो विद्रोह था ना भारत के, भारत में, ठीक है, जो ये विद्रोह था भारत में BRITISH सेना में जो काम कर रहे भारतीय सैनिक थे ना, उनके द्वारा शुरू किया गया था। हाँ जी, a new rifle called the Enfield had been introduced in India. तो कहता है कि एक एनफील्ड नामक नई राइफल, राइफल को भारत में इंट्रोड्यूस किया गया, पेश किया गया। ठीक है, तो एक नई राइ, राइ, राइफल, ये पिक्चर भी बनी हुई है यहाँ पे देख सकते हो, इसको इंट्रोड्यूस किया गया भारत में।
आ र्यूमर, र्यूमर्स होती है अफवाह, स्प्रेड होता है फैलना। A rumour spread that the grease use, grease और चर्बी, used in the bullets was made from the fat of cows and pigs. ये अफवाह फैल गई थी कि गोलियों में इस्तेमाल किया जाने वाला, ठीक है, जो चर्बी है वो गाय और सूअर की चर्बी है, ठीक है। तो इस तरह की अफवाह फैल गई थी कि जो गोलियां इसमें इनफील्ड राइफल में यूज़ करती हैं ना, वो काऊ और पिग की, ठीक है, गाय और सुअर की चर्बी से बनी हुई है। आगे कहता है the soldiers had to bite off the grease, तो grease wrapped off the bullet before loading it in the rifle. हाँ जी, कहता है कि राइफल में ना लोड करने से पहले, जो राइफल में जो बुलेट को लोड करते थे ना, उससे पहले उसको बाइट ऑफ मुंह से उसके ऊपर वाला हिस्सा निकाल के उसको लोड करना पड़ता था। मीन्स कि उसके ऊपर जो रैप किया होता था उसको मुंह से निकालना पड़ता था, उसके बाद उस उस बुलेट को राइफल में लोड करते थे। This was against the religious sentiments of both Hindus and Muslim soldiers. ठीक है, तो ये जो था कहता कि यह हिंदू और मुसलमान दोनों सैनिकों की धार्मिक जो भावनाएं थी उसके खिलाफ था। तो हिंदू गाय को पवित्र मानते हैं तो मुसलमान सुअर को पवित्र मानते हैं, तो इन दोनों की भावनाओं के ये विरुद्ध था। हाँ जी, कहता कि they refuse to use these rifle and revolted. तो उन्होंने इसका इस, इस्तेमाल करने से, इस राइफल का इस्तेमाल करने से क्या कर दिया, इनकार कर दिया और विद्रोह कर दिया। हाँ जी, आगे कहता है कि the revolt started at Meerut. तो कहता है कि जो विद्रोह था मेरठ से शुरू हुआ and soon spread to large part of northern and central India. तो जल्दी ही ये फैल गया बड़े हिस्सों में, जो नॉर्दर्न वाला था उत्तरी भारत के हिस्सों में और सेंट्रल बीच वाले इंडिया के हिस्सों में फैल गया ये। फार्मर्स किसान हो गए, क्राफ्ट पर्सन शिल्पकार हो गए and other sections of society join the revolt. तो दूसरे सेक्शन जो थे सोसाइटी के, जिन्हों जिन्हों को अंग्रेजों ने परेशान किया हुआ था, सभी ने इस REVOLT को ज्वाइन कर लिया, इस REVOLT में आके जुड़ना शुरू हो गए थे। The soldiers declare the last Mughal emperor, emperor होता है बादशाह, ठीक है। तो कहता है कि जो सोल्जर थे, सिपाहियों ने जो लास्ट मुगल, अखीर वाला मुगल मुगलों का राजा था ना, बहादुर शाह जाफर, ठीक है, देयर लीडर, तो उन्होंने जो अखीर वाला मुगलों का राजा था ना बहादुर शाह जाफर, उसको राजा घोषित कर दिया। The revolt was led by Nana Sahib and Tatya Tope at Kanpur. Tatya Tope जो था और नाना साहब थे, कानपुर से इन्होंने अगुवाई की थी किसकी, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की।
रानी लक्ष्मीबाई एट झांसी, तो झांसी से रानी लक्ष्मीबाई ने जो विद्रोह था उसकी अगुवाई की थी। एंड बेगम हजरत महल एट अवध, तो जो बेगम हजरत महल थी ना, उन्होंने इसको अवध से लीड किया था। हाँ जी, यहाँ पे पिक्चर देख सकते हो, ये तात्या टोपे जी है, ठीक है। उसके बाद रानी लक्ष्मीबाई आ गई, बेगम हजरत महल है। तो ये बहादुर शाह जाफर था, इसको बाद में राजा घोषित कर दिया जो सिपाही थे उन्होंने, ठीक है, और विद्रोह शुरू कर दिया। हाँ जी, तो ये फैक्ट वाइज है, इसको भी कवर कर लेते हैं। After defeating the mutineers the British exiled Bahadur Shah Zafar to Burma now Myanmar. हाँ जी, तो कहते हैं कि जो विद्रोही थे ना, उनको हराने के बाद इसमें BRITISH की जीत हुई थी, ठीक है, क्योंकि जो हमारे लोग थे एक साथ मिलके नहीं लड़े थे और ना ही ये पूरे देश में फैला था। तो कहता कि विद्रोहियों को हराने के बाद जो बहादुर BRITISH ने बहादुर शाह जाफर जिसको राजा घोषित किया गया था, ठीक है, तो एग्जाइल होता है, उनको वनवास के लिए भेज दिया था, ठीक है। कहाँ पे भेज दिया था? ब्रह्मा जो अब म्यांमार में है, ठीक है, वहाँ पे जेल में इनको भेज दिया था। एग्जाइल्ड होता है वही देश से निकाला देना, देश से बाहर निकाल देना। He spend the last five years of his life in Rangoon now Yangon, ठीक है। तो कहता है कि उन्होंने आ, अपनी जो ज़िंदगी के पाँच साल एक रंगून में बिताए, ठीक है, अब उसका नाम यंगन कर दिया गया है, तो ये जेल है वहाँ पे। तो इसमें उन्होंने अपने जो बहादुर शाह जाफर ने अपनी ज़िंदगी के लास्ट दिन बताए थे। With his death in 1862 three centuries of Mughal rules came to an end. तो कहता है कि अठारह सौ बासठ में उनकी मृत्यु के बाद, ठीक है, मुग़ल शासक की जो तीन सदियों का अंत हो गया था, तीन शताब्दियों तक उन्होंने राज किया था, उन सभी का यहाँ पे अंत हो गया था। The British suppressed the first war of independence. तो आफ्टर द REVOLT क्या हुआ था, युद्ध के बाद क्या हुआ था कि अंग्रेजों ने स्वतंत्रता के पहले युद्ध को दबा दिया था, ठीक है, सप्रेस्ड होता है दबाना। तो many factors were responsible for the failure of the revolt. तो बहुत सारे फैक्टर थे इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे कि ये जो REVOLT था, विद्रोह था, फेल हो गया था। कौन कौन से थे उनको देखते हैं। हाँ जी, तो पता चल गया, it did not spread to all parts of India. तो ये India के सभी भागों में नहीं फैला था। India soldiers did not have sufficient money and good weapon. तो कहता है कि जो भारतीय सिपाही थे उनके पास पर्याप्त मात्रा में पैसा भी नहीं था और वस्तुएं भी नहीं, वेपन होता है हथियार भी नहीं थे, अच्छे हथियार भी नहीं थे। The revolt was not organised properly. तो जो REVOLT था ना, विद्रोह था, वो अच्छी तरह ऑर्गेनाइज नहीं किया था। मीन्स कि जो विद्रोह था उसको ठीक से आयोजित नहीं किया गया था। ऑन द other hand, तो दूसरी तरफ देखें, the British soldiers were well equipped with modern weapons and were very well organised. जो BRITISH के सैनिक थे वो आधुनिक हथियारों से लैस थे और दूसरा अच्छी तरह से संगठित थे वो। हाँ जी, तो अब 1857 का REVOLT मैप के ऊपर देखते हैं। तो ये देखिए, ये मेरठ है, यहाँ मेरठ से ये शुरू हुआ था, उत्तर भारत में फैला था, दिल्ली, बरेली, लखनऊ, कानपुर, ग्वालियर, झांसी। तो उत्तर भारत में होता हुआ ये है सेंटर की तरफ आया, बैरकपुर हो गया, जबलपुर हो गया, इस तरह ये भारत में फैलना शुरू हो गया। After the revolt was suppressed many Indian were killed और पुट इनटू प्रिजन। तो प्रिजन होता है जो जेल, ठीक है, प्रिजन होता है जेल, सप्रेस्ड होता है दबा देना। विद्रोह को दबाने के बाद कई भारतीय मारे गए या जेलों में डाल दिए गए। The rule of the East India Company ended in 1858। तो कहता है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी का जो राज्य था, ठीक है, अधिकार था India पे, वो 1858 में ख़त्म कर दिया गया। The administrations of Indian India was taken over by the government of England. तो इसका सारे का जो एडमिनिस्ट्रेशन का सारे का सारी जिम्मेदारी अब इंग्लैंड गवर्नमेंट ने ले ली थी। मीन्स कि जो भारत की प्रशासन की व्यवस्था थी ना, वो अब इंग्लैंड की सरकार ने संभाल ली थी। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन था ये सारा कुछ, अब सीधा कहाँ पे हो गया, इंग्लैंड की गवर्नमेंट के अधीन हो गया। हाँ जी, आगे कहता है however the Indian princes were allotted to rule over their territories. Territories होता है इलाका, ठीक है, क्षेत्र। कहता है कि हालांकि भारतीय राजकुमारों को अपने क्षेत्र पर शासन करने की अनुमति थी। हाँ जी, आगे चेक पॉइंट आ गए, ये आपने खुद करने हैं, जो चैप्टर रीड किया है उसी में से हैं। Social and religious reforms means सामाजिक और धार्मिक सुधार, रिफॉर्म्स होता है सुधार। The British introduce modern education in India. अंग्रेजों ने भारत में आधुनिक शिक्षा की शुरुआत की। Gradually Educated Indians introduce many social and religious reforms. तो कहता है कि धीरे धीरे जो शिक्षित भारतीय थे, पढ़े लिखे भारतीय थे ना, उन्होंने सामाजिक और धार्मिक सुधार पेश किए। Reformers such as Raja Ram Mohan Roy, Ishwar Chandra Vidyasagar and Debendranath Tagore were active during this period. तो ये सारे के सारे समाज सुधारक थे, ये एक्टिव रहे इस समय में। इन्होंने बहुत सारी सामाजिक बुराइयों के अगेंस्ट लोगों को जागरूक किया। हाँ जी, आगे कहता है कि they strongly protested against social practices such as sati, killing female babies, child marriage and the caste system. ठीक है, तो सतीज क्या होता है इसको वर्ड मीनिंग में देखते हैं एक बार। हाँ जी, तो सती क्या होता है? कस्टम ऑफ विडो, विडो होती विधवा, burning herself on the funeral pyre. तो फ्यूनरल पियर होता है अंतिम संस्कार ऑफ हर हस्बैंड। हाँ जी, तो हाँ जी, तो सती क्या होती थी कि जब एक औरत के पति की मृत्यु हो जाती थी, ठीक है, तो उस वह जो विधवा औरत हो जाती थी ना, उसको उसके पति की जलती हुई चिता में उसके पति के साथ ही जला दिया जाता था। तो जो विधवा हो जाती थी औरत, ठीक है, उसके पति की चिता जल रही होती थी, उसका संस्कार हो रहा था हो रहा होता था, तभी उसको उसके साथ ही जला दिया जाता था। आगे आ गया हमारा caste system, division of people into groups based on birth. कहता है कि जन्म के आधार पे समूह में लोगों का विभाजन, जन्म के आधार पे लोगों को बट बांट दिया जाता था। छोटी कास्ट में जन्म लिया तो छोटी कास्ट ही रहेगी आपकी, बड़ी में है तो बड़ी कास्ट वाला है। हाँ जी, तो सिपाही रह गया, इसको भी देख लेते हैं। कहता है कि an Indian soldiers serving in the British army. तो भारतीय सिपाही, ठीक है, जो भारतीय सिपाही थे ना, जो BRITISH आर्मी में काम करते थे, उनको सिपाही के नाम से जाना जाता था। वहाँ पे जो भारतीय सोल्जर थे ना, वो जो BRITISH आर्मी में काम करते थे, उनको BRITISH के समय में सिपाही के नाम से जाना जाता था। क्लियर है? हाँ जी, तो ये समाज सुधारक थे, ठीक है, इन्होंने सती प्रथा का विरोध किया। सती प्रथा मैंने आपको बता दी है। किलिंग फीमेल बेबीज, मतलब कि छोटे बेबी का जन्म होता था, लड़की है तो उसको साथ ही साथ ही मार दिया जाता था। चाइल्ड मैरिज होती थी, छोटे छोटे बच्चों की मैरिज कर दी जाती थी। इन सभी का इन्होंने विद्रोह किया। तो दे आल्सो इनकरेज, तो इन्होंने बढ़ावा दिया विडो रीमैरिज, मीन्स कि विधवा पुनर्विवाह होना चाहिए, एंड एजुकेशन ऑफ वुमेन, और वुमेन को भी एजुकेशन मिलनी चाहिए। इन सभी का इन्होंने समर्थन किया, इनको बढ़ावा दिया। हाँ जी, तो ये रिफॉर्मर है, समाज सुधारक उस समय के, ठीक है। तो ये देवेंद्र नाथ टैगोर है, फर्स्ट पिक्चर जो है ब्लैक एंड वाइट में, उसके नीचे यहाँ पे ईश्वर चंद्र विद्यासागर आ जाते हैं। तो ये वाली पिक्चर राजा राम मोहन राय हैं, ठीक है। तो इन्होंने समाज को सुधारने के लिए बहुत सारे कार्य किए। RISE OF NATIONALISM, nationalism होता है देशभक्ति, राष्ट्र, राष्ट्रवाद का उदय। तो नेशनलिज्म होता है कि एक व्यक्ति के मन में उस देश के प्रति प्रेम की भावना पैदा होना, ठीक है, तो इसको राष्ट्रवाद बोल देते हैं। हाँ जी, आगे कहता है कि एजुकेटेड INDIANS रियलाइज्ड, रियलाइज्ड होता है महसूस करना, that the British want to keep India poor and backward. तो जो एजुकेशन, एजुकेटेड पढ़े लिखे इंडियन लोग थे ना, उन्होंने महसूस किया कि जो BRITISH है ना, ये चाहते हैं कि जो India है वह गरीब रहे और पछड़ा हुआ रहे, पीछे ही रहे। तो this realisation united the INDIANS, तो इस रियलाइजेशन ने, इस फीलिंग ने, ठीक है, उनकी फीलिंग रियलाइजेशन जो महसूस कर रहे थे, तो इन, इन्होंने इंडियन को यूनाइट किया, इकट्ठा करना शुरू कर दिया। Slowly the feeling of unity और नेशनलिज्म ग्रो, ग्रू स्ट्रॉन्गर। तो अब क्या हुआ, धीरे धीरे देश प्यार की भावना, ठीक है, यूनिटी की, एकता की भावना इंडियन लोगों में बढ़ने लगी, ठीक है। तो the growing feeling of nationalism resulted in the formation of Indian National Congress in 1885। तो ये बढ़ती हुई देशभक्ति की भावना के कारण ही Indian National Congress बनी थी 1885 में। The Indian National Congress was formed by an Englishman. तो जो नेशनल कांग्रेस थी उसको एक इंग्लिश मैन, उसका नाम था named Allan Octavian, Allan Octavian Hume ने बनाई थी, ठीक है, इसके नेतृत्व में, ठीक है, इसकी निगरानी के अधीन इसको बनाया गया था। Its first session was held at Mumbai, now Mumbai. तो इसका पहला जो सेशन था, स्तर था, वो मुंबई में हुआ था। मुंबई में लोग इकट्ठे हुए थे इसको बनाने के लिए। It was attended by 72 delegates from all over India. तो इसमें India के अलग अलग हिस्सों में uh, जो 72 uh, प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। तो डेलीगेट्स होता है प्रतिनिधि, ठीक है। तो इसमें पूरे भारत में जो बहत्तर प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। The the president of this session was Womesh Chandra Banerjee. तो इसका जो प्रधान था, ठीक है, पहले जो सेशन का प्रधानगी थी वो उमेश चंद्र बनर्जी ने की थी, ठीक है। तो वो इसका पहले जो सेशन का प्रधान रहा था, मीन्स की अध्यक्ष था। Thereafter the Congress meet every year in different countries. तो इसके बाद कांग्रेस आ, हर साल अलग-अलग कंट्रीज में मिलना शुरू होगी। It slowly became very strong. तो धीरे धीरे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गई थी। It awakened the spirit of unity among the INDIANS. तो इन्होंने जगाई देशभक्ति की, यूनिटी की भावना लोगों के दिलों में जगाई।
At the same time it requested the government to introduce reform to improve the living condition of people. तो उसी समय में, ठीक है, उसी टाइम में इन्होंने गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट की, ठीक है, कि वह आ, लोगों के जीवन स्तर को ऊपर उठाने के लिए, ठीक है, कार्य करें, सुधार करें। The growing popularity of the Congress worried the British. तो बढ़ती हुई पॉपुलैरिटी मीन्स कि उनकी लोकप्रियता बढ़ती हुई को देख के जो BRITISH थे ना वो अब चिंतित होने लगे थे। हाँ जी, तो ये पिक्चर दी हुई है। 72 delegates attend the first session of Indian National Congress in December 1885 में। तो 1885 में भारत के अलग-अलग हिस्सों से 72 72 प्रतिनिधि आए थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन उन्होंने ज्वाइन किया था, ठीक है। तो अलग-अलग हिस्सों में आके इसको सेशन को उन्होंने अटेंड किया था। तो इसकी स्थापना ए ओ ह्यूम, जिसको हम एलन एक्टेवियन ह्यूम के नाम से जानते हैं, इन्होंने की थी। ये अंग्रेज़ अधिकारी थे, इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की थी। तो वोमेश चंद्र बनर्जी, तो ये उनकी पिक्चर है। तो ये पहली इंडियन नेशनल कांग्रेस जो हुई थी उनके अध्यक्ष थे, उनके प्रेसिडेंट थे, प्रधान थे। इन्होंने प्रधानगी के अधीन, वोमेश चंद्र की प्रधानगी के अधीन ही जो पहली, अ, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो मीटिंग हुई थी। क्लियर है? Suppress the rising spirit of nationalism, the government passed many strict law. तो अब दबाने के लिए राइजिंग स्पिरिट होता है बढ़ती हुई न-, देश प्यार की भावना। तो गवर्नमेंट ने बहुत सारे जो, अ, सख्त कानून पेश किए, सख्त कानून लेके आई। They also use the policy of divide and rule to prevent the Hindus and Muslim from unity. तो वह, अ, एक पॉलिसी लेके आई डिवाइड एंड रूल, ठीक है, अ, बांटो और राज करो, ठीक है। तो ये इसलिए लेके आई थी कि जो हिंदू और मुसलमान एक साथ ना हो जाएं, अगर एक साथ मिल जाएंगे, यूनिटी हो जाएगी, तो फिर अंग्रेज़ों को भारत छोड़ना पड़ेगा। हाँ जी, तो क्विक रिकैप देख लेते हैं। The British exploited all section of society. तो BRITISH ने समाज के हर सेक्शन, अ, जो था उनका शोषण किया है। A revolt broke out in 1857। It spread to large part of north and central India. हाँ जी, एक अठारह सौ सत्तावन का विरोध शुरू हुआ, ठीक है, और यह फैल गया, कहाँ कहाँ पे फैल गया? नॉर्दर्न पार्ट में, ठीक है, India के, और सेंट्रल India में। द REVOLT वाज सप्रेस्ड होता है दबा देना, इसको दबा दिया गया। Thereafter the administration Administrations of India was taken over by the government of England. तो इसके बाद जो India का प्रशासन था वो अब जो इंग्लैंड की गवर्नमेंट थी उसके अधीन चला गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी से होके अब इंग्लैंड की गवर्नमेंट के सीधा अधीन चला गया था। Many reformers work for social and religious reforms. तो बहुत सारे समाज सुधारक आए जिन्होंने सोशल, सामाजिक और धार्मिक सुधार किए। तो the Indian National Congress was formed. उसके बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी 1885 में। It inspired the people to fight against the British. तो इसने लोगों को प्रेरित किया कि फाइट करे British के अत्याचार के अगेंस्ट। हाँ जी, तो ये बैक एक्सरसाइज ये आपने खुद करनी है। हाँ जी, तो इसी के साथ ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। Thanks for watching this video.